हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं गौरव डेली आपको जीके और जीएस पढ़ाता हूं। तो बेटा आज आप सभी के लिए मैं एक नई वीडियो लेकर आया हूं। जी हां, आप देख सकते हैं जीके और जीएस की नई वीडियो, जिसमें आपको 50 महत्वपूर्ण वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न पढ़ाए जाएंगे जो एग्जाम में 2023 में आने की बहुत ही ज्यादा संभावना है। तो आप सभी को पता है बेटा कि आपका sainik school का एग्जाम 8 जनवरी को होने वाला, 8 जनवरी 2023। तो देख सकते हैं आप कि हमारा लक्ष्य क्या है बेटा, 100 में 100, अर्थात 100% जीके और जीएस में पूरे जो 25 क्वेश्चन होते हैं ना 50 नंबर के, उसमें हमको पूरे 100% लाने बेटा, 100% में यानी पूरे 25 क्वेश्चन सही करना है। तो मैंने आपके लिए प्रीवियस ईयर बेस्ड और जो नए महत्वपूर्ण प्रश्न जो इस साल आपके एग्जाम में पूछने की बहुत ही ज्यादा संभावना है, ऐसे प्रश्न मैं आपके सामने लेकर आया हूं। जितने भी प्रश्न होंगे आपको उसके आंसर हमको कमेंट बॉक्स में बताने हैं, ठीक है। और जो नहीं समझ आएगा आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ओके। तो जो बच्चे भी नवोदय विद्यालय क्लास नाइन्थ या फिर sainik school class 6 और नाइन्थ जिसकी भी प्रिपरेशन कर रहा हूं, उनके लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण हो सकता है। बेसिकली जो ये वीडियो बेटा sainik school class 6 पे फोकस किया गया है, ठीक है, उसके आधार पे बनाया गया है। तो आप सभी के लिए खुशखबरी है कि हमने sainik school class 6 के लिए मॉक टेस्ट लॉन्च कर दिया बेटा। 8 जनवरी को आपका एग्जाम है। आप सभी पढ़ाई तो कर चुके हैं, पूरी पढ़ाई कर चुके हैं, सिलेबस थ्योरी जितना सब कुछ है, क्वेश्चंस भी सॉल्व कर चुके हैं। अब बारी किसकी बेटा, टेस्ट देने की ना, क्योंकि हमको तो 8 जनवरी को टेस्ट देना है ना। तो देखिए बेटा आज हम मॉक टेस्ट ले आए, इसमें टोटल बेटा 10 टेस्ट होंगे। हिंदी मीडियम के लिए अलग टेस्ट और इंग्लिश मीडियम के लिए अलग टेस्ट, दोनों के लिए। आपको यहां क्या है, जो अपना एग्जाम का जो पैटर्न होता है ना, जो सब्जेक्ट्स आते हैं बेटा, क्या लैंग्वेज हिंदी या इंग्लिश, जीके जीएस मैथ्स और जनरल इंटेलिजेंस, सभी प्रकार के क्वेश्चन, टोटल 125 क्वेश्चन होते हैं। सेम टू सेम बेटा एग्जाम पैटर्न में आपका मॉक टेस्ट तैयार किया गया है, ठीक है। जो क्वेश्चन गलत होंगे उसका उसमें सॉल्यूशन भी मिलेगा। लास्ट में टेस्ट जब आप सबमिट कर देंगे तो उसमें आपकी रैंकिंग पता चलेगी कि जितने बच्चों ने टेस्ट दिया है उसमें आपकी रैंकिंग क्या है, आप कैसी पढ़ाई कर रहे हैं, कैसा आपका परफॉर्मेंस है, ठीक है बेटा। तो एग्जाम के लिए, एग्जाम की तैयारी पूरा पूरी करने के लिए आपको सबसे जरूरी क्या है बेटा, मॉक टेस्ट देना। सब कुछ तो आप पढ़ाई तो कर चुके हैं ना, सब कुछ ज्ञान आपके अंदर है, बस मॉक टेस्ट दीजिए और अपनी तैयारी को और अच्छा कीजिए और सीधा एग्जाम देने जाइए, क्योंकि फिर डर नहीं रह जाएगा, क्योंकि आप टेस्ट दे के हुए दे के आए हुए हैं ना। फिर इसके बाद सिर्फ नॉर्मल लगेगा कि हम फिर एक नया टेस्ट दे रहे हैं, बच्चे अच्छे से प्रैक्टिस होगी। तो आपको क्या करना है बेटा, द्रोण स्कूल के ऐप में जाना है। द्रोण स्कूल के ऐप में जाइए, वहां आपको मॉक टेस्ट मिल जाएगा, दोनों माध्यम बेटा, हिंदी माध्यम और इंग्लिश माध्यम में। तो अभी द्रोण स्कूल के ऐप में जाकर देख सकते हैं बेटा। चलिए अब आज का प्रश्न।
मैं बता देता हूं आपको कि जो भी प्रश्न होंगे बेटा, मैं जो प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं, ठीक है, उसके बेस्ड, और जो आगे पूछे जा सकते हैं, जो महत्वपूर्ण है, जो पूछे जाने की बहुत ज्यादा संभावना है, तो लास्ट तक आपको वीडियो में बने रहना बेटा। स्टार्टिंग से पूरे 50 क्वेश्चन होंगे, 50 क्वेश्चन, ठीक है, पूरे सॉल्व करने। कमेंट बॉक्स में सभी का आंसर मैं चेक करूंगा, सभी को देना है। अगर अपना नाम लिखिए और पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, दूसरे का क्या होगा, तीसरे का, सबका मुझे आपको बताना, ठीक है, आपको बताना है आंसर बेटा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, भारत सरकार के अंतरिक्ष कार्यक्रम की देखभाल कौन करता है? बताइए, who looks after the space programme of the government of India, बताइए कौन करता है भारत सरकार के अंतरिक्ष कार्यक्रम की देखभाल बेटा? कौन बताएगा? बताइए, सभी बताइए। क्या आएगा, डीआरडीओ बेटा, इसरो या फिर नाबार्ड या आईबीएम? तो इसका आंसर बेटा इसरो। क्या है? इसरो, ऑप्शन बी। हम इसको बेटा ऑप्शन ए मान लेते हैं, इसको बी और इसको सी, ऑप्शन डी। सब में ऐसा ही मानते हुए चलना है। देखिए option A B C D, तो क्या है बेटा? ISRO, Indian Space Research Organisation, या फिर बोला जाए तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान क्या है बेटा कार्यक्रम, ठीक है, याद रहेगा। और इसकी स्थापना अगर पूछ लिया जाए तो इसरो की स्थापना कब हुई थी बेटा? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, या फिर बोला जाए 1969। भारतीय सरकार के अंतरिक्ष कार्यक्रम की देखभाल इसरो, याद है। और डीआरडीओ, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी बेटा? उन्नीस सौ अंठावन में, उन्नीस सौ अंठावन fifty eight, defence research development organisation, याद रखिएगा। नाबार्ड, नाबार्ड का भी ठीक है, क्या है? National Bank for Agriculture Rural Development, और आईबीएम का आप जान रहे हैं International Business Machine. Full form अगर पूछ लिया जाए तो भी याद रहेगा हमको, और इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? बताइए, which soil is suitable for the cotton cultivation. कपास की खेती के लिए मैंने आपको बताया ना पहले, गलती नहीं करनी, बहुत ही जरूरी क्वेश्चन है बेटा, उससे रिलेटेड इर्द गिर्द ही आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। लाल मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, पहाड़ी मिट्टी, बताइए। रेड सॉइल, एलुवियल सॉइल या फिर ब्लैक सॉइल या फिर हिल सॉइल, बताइए कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए बेटा? कपास की खेती के लिए कौन सी? ऑप्शन सी काली मिट्टी। काली मिट्टी जरूरी थी, क्यों होती है? क्योंकि काली मिट्टी की जल धारण क्षमता बहुत ही अधिक होती है। क्या होता है? ये चिपचिपी होती है, जब ये सूख जाती है तो इसमें दरारें पड़ जाती है, ठीक है। हाँ, खेती के लिए बहुत जरूरी है। और क्या है बेटा? काली मिट्टी जो है किसके लिए? कपास की खेती के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। अगर पूछ लिया जाए कपास की खेती कहां अधिक होती है बेटा, तो कहां बताएंगे, कौन से राज्य में? महाराष्ट्र। याद रहेगा सभी को, महाराष्ट्र। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी। और एक और क्वेश्चन जो आपसे पहले पूछा जा चुका है नवोदय, नवोदय नहीं बेटा सैनिक में, सैनिक class-6 में, कि रेगुर मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी या रेगुर मिट्टी काली मिट्टी, याद रखिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है बेटा? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ है? पूछा जा रहा है कि हेडक्वार्टर कहाँ है डब्ल्यू एच ओ का, बताइए। जेनेवा में है, काठमांडू में है, न्यूयॉर्क में है या फिर पेरिस में है बेटा? बताइए कहाँ है मुख्यालय, कहाँ है? डब्ल्यू एच ओ का मतलब मैं बता देता हूं, विश्व स्वास्थ्य संगठन या फिर बोला जाए तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका मुख्यालय बेटा ऑप्शन ए जेनोवा में, क्या है? जेनेवा में। और काठमांडू, ठीक है, नहीं। न्यूयॉर्क में मैंने क्या बताया था बेटा, क्या बताया था? यूनाइटेड नेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है बेटा, कहां बताया था? याद रखिए न्यूयॉर्क, ठीक है। और पेरिस में मैंने क्या बताया था? यूनेस्को का, क्या बेटा? यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है। और यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। और जेनेवा में बेटा क्या है? डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस। उसी प्रकार यूएन की बेटा चौबीस अक्टूबर, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है चौबीस अक्टूबर को, चौबीस अक्टूबर। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, निम्न में से किस राज्य से कर्क रेखा होकर नहीं गुजरती? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बेटा मैं बता चुका हूं। बताइए निम्न में से जो जितने भी राज्य दिए हुए हैं उसमें से कौन सा ऐसा राज्य है जहां से कर्क रेखा होकर नहीं गुजर रही है? कौन बताएगा इसका आंसर? क्या वो राज्य गुजरात है बेटा, त्रिपुरा है, झारखंड है या फिर उत्तर प्रदेश है? बताइए, बोलिए आंसर बताइए। क्या बताया था मैंने? भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा। कौन सा बताया था? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और एक और कौन सा? मिजोरम। तो बच कौन सा गया? यूपी नहीं है ना, उत्तर प्रदेश नहीं है ना, उत्तर प्रदेश से नहीं गुजर रही है बेटा। क्या बताया? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और गुजरात, राजस्थान, झारखंड, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा एंड मिजोरम। तो यहां उत्तर प्रदेश नहीं है, तो ये बेटा ऑप्शन डी हमारा सही हो गया, ऑप्शन डी, ठीक है, option D, option D Uttar Pradesh से नहीं गुजरती, बाकी तीनों जगह से तो गुजरती है। और टोटल कितने राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है भारत के? आठ राज्य, याद रहेगा। और ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहां से तीनों रेखाएं, कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा तीनों होकर गुजरती है? ठीक है, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn and equator, तीनों लाइन। कौन बता, कमेंट बॉक्स में आंसर देना है ना। जितने भी क्वेश्चन हो रहे हैं आपको आ रहे हैं या नहीं, नहीं देखना चाहता हूं मैं, सभी बच्चे अपना नाम लिखकर पहले क्वेश्चन का आंसर ये होगा, दूसरे का ये होगा, तीसरे का, सभी को पूरे पचास क्वेश्चन सॉल्व करने। बेटा बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, ठीक है, आप सभी के लिए। ऑप्शन डी। कपिल देव का संबंध किस खेल से बेटा? पांचवा क्वेश्चन है, Kapil Dev is related to which sport? Hockey, football, badminton या फिर क्रिकेट? कपिल देव का नाम सुना है आप सभी ने? बताइए बेटा, कपिल देव का नाम सुना ही होगा आप सभी ने। तो क्या होगा? कपिल देव का संबंध बेटा क्रिकेट से है। उन्नीस सौ तिरासी, 1983 का वर्ल्ड कप कपिल देव ने ही जितवाया था, ठीक है, याद रहेगा। उन्नीस सौ तिरासी का क्रिकेट वर्ल्ड कप कपिल देव कप्तान थे। कपिल देव का संबंध किस खेल से बेटा? क्रिकेट से। बेटा आप सभी जान रहे हैं कि नवोदय और sainik school की तैयारी के लिए हमने अपने बैचेस लॉन्च कर दिए हैं, ठीक है। जो बच्चे 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो 2024 के बच्चों के लिए नवोदय class-6 के लिए नवोदय अल्फा बैच और सैनिक class-6 के लिए सैनिक अल्फा बैच। साथ में जो बच्चे 2023 के लिए तैयारी कर रहे हैं बेटा, उनके लिए हमारा अर्जुन बैच है। नवोदय के लिए हमारा अर्जुन बैच और sainik school की तैयारी के लिए हमारा फौजी बैच, और साथ में sainik school के लिए बेटा हमारा क्रैश कोर्स भी है मैथ्स का। तो आपको इसके लिए प्ले स्टोर पे जाना है, द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल करना है, वहां आपको जितने भी कोर्सेज के बारे में मैंने जानकारी दी सभी के सभी दिख जाएंगे। और अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है, कोई परेशानी आ रही है, कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं बेटा, ठीक है। यह हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, ठीक है, Navodaya underscore Sainik underscore class six, ठीक है। class-6 के लिए बेटा, सिक्स के लिए जो बच्चे ज्वाइन करना चाहेंगे आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां पे आप लिंक में क्लिक करके डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं, वहां आप अपने क्वेश्चंस भेज सकते हैं, हम उसके आंसर्स देंगे, ठीक है। हाँ, और यहाँ नवोदय नाइन्थ के लिए बेटा Navodaya underscore Sainik underscore ninth, मतलब जो सैनिक सिक्स हो गए, सैनिक नवोदय सिक्स, सब बच्चे एक साथ जुड़ सकते हैं, आपके क्वेश्चंस लिए जाएंगे। और नाइन्थ वाले बच्चों के लिए अलग ग्रुप है। तो एक बार आप डायरेक्ट यहाँ सर्च करके भी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम का ग्रुप, और आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक ले, दे दूंगा, तो लिंक पे क्लिक करके भी आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं बेटा, ठीक है। तो अभी तक हमने पांच क्वेश्चन कर लिए, ठीक है। टिहरी बांध किस राज्य में? छठवां क्वेश्चन है, Tehri dam in which state, बताइए। आपको बांध के बारे में बता चुका हूं। हीराकुंड बांध कहां है बेटा? किस राज्य में? उड़ीसा में। किस नदी पर? महानदी, महानदी पर ना। हीराकुंड बांध भारत का सबसे लंबा। अगर बोला जाए बेटा टिहरी बांध, टिहरी बांध किस राज्य में है? उत्तराखंड या हिमाचल प्रदेश? उत्तराखंड। क्या आएगा बेटा? उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में है ना टिहरी, टिहरी जो डैम है। और हिमाचल प्रदेश में कौन सा है बताइए, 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 बता चुका हूं मैं आप सभी को। भाखड़ा नांगल बांध कहां है बेटा? हिमाचल प्रदेश में ना, भाखड़ा नांगल, ठीक है, भाखड़ा नांगल। लेकिन मैं अभी पूछ के आ रहा हूं कि टिहरी डैम उत्तराखंड में बेटा, उत्तराखंड याद रहेगा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ऑप्शन ए। और आप सभी को आंसर भी देना है। और अगर पूछा जाए भारत का सबसे ऊंचा बांध, ऊंचा ऊंचा बांध तो टिहरी डैम, ठीक है। दूसरा ऊंचाई में है बेटा हिमाचल, हिमाचल प्रदेश का जो भाखड़ा नांगल बांध। और भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध पूछा जाए तो भी आएगा बेटा भाखड़ा नांगल बांध, ठीक है, भाखड़ा नांगल बांध।
भाखड़ा नांगल बांध याद रहेगा। भारत का सबसे लंबा बांध हीराकुंड, ठीक है। दूसरा भारत का सबसे ऊंचा बांध तो टिहरी डैम। अगर भारत का दूसरा सबसे ऊंचा बोला जाए तो भाखड़ा नांगल, लेकिन गुरुत्वीय सबसे, हाँ भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध बोला जाए तो भाखड़ा नांगल बांध, याद रहेगा। इसका आंसर है बेटा option A Uttarakhand. Next question है, किसे शहीद ए आजम के रूप में जाना जाता है बेटा? शहीद ए आजम बताइए, who is known as the Shaheed e Azam? Chandrashekhar Azad, Bhagat Singh, Mahatma Gandhi या खुदीराम बोस, किसे जाना जाता है? कौन बताएगा इसका आंसर? कमेंट बॉक्स में लिखना है बेटा, बार बार बोल रहा हूं मैं, किसी को भूलना नहीं है, सभी क्वेश्चंस के आंसर दे, देना है आपको, अच्छे से देखिए, बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। भगत सिंह किसे कहा जाता है बेटा? भगत सिंह को शहीद ए आजम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय पर्व है? मैं बता चुका हूं आपको कि भारत के राष्ट्रीय पर्व कितने? तीन होते हैं, गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस और गांधी जयंती बेटा, ठीक है। रिपब्लिक डे, इंडिपेंडेंस डे और गांधी जयंती। तो इसमें से कौन सा बेटा? देखिए पर्व है, होली नहीं है, दीपावली नहीं है, ये तो सब क्या है, धार्मिक पर्व है ना, हनुमान जयंती भी नहीं है, तो बच गया कौन सा? Option D, option D correct होगा, ऑप्शन डी, ठीक है। बताइए बिहू जो लोकप्रिय नृत्य है बेटा, निम्नलिखित में से किस राज्य का लोक नृत्य है? बताइए किस राज्य से संबंधित है जो बिहू लोक नृत्य है, किस राज्य से संबंधित है? क्या बेटा वो उत्तराखंड से संबंधित है, असम से संबंधित है, गोवा से संबंधित है या फिर छत्तीसगढ़ से संबंधित है? बताइए। बिहू, बिहू संबंधित है बेटा ऑप्शन बी असम से, असम याद रहेगा। असम की राजधानी भी, असम की राजधानी और चीफ मिनिस्टर का नाम आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है, मैं सभी का देखूंगा। इसका आंसर है बिहू लोक नृत्य का संबंध असम राज्य से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्रेस्कोग्राफ का आविष्कार किसने किया था? बताइए क्रेस्कोग्राफ का आविष्कार किसने किया था? क्रेस्कोग्राफ का, अब क्रेस्कोग्राफ का यूज मैं बता दूं, पौधों की वृद्धि मापने के लिए जो यंत्र यूज होता है, जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है, उसे कहते हैं क्रेस्कोग्राफ। तो क्रेस्कोग्राफ की खोज किसने की थी बेटा? Option B Jagdish Chandra Bose. Jagdish Chandra Bose ने कब की थी? 1928 में। याद रखिएगा। अगर आपसे ऐसा पूछ लिया जाए कि पौधों की वृद्धि मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है, तो भी आपको क्या है ऑप्शन किस पे बेटा? ऑप्शन बी जगदीश चंद्र बोस पे क्लिक करना है, टिक करना है, ठीक है, याद रहेगा सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहां किसी भी प्रकार का स्थायी मानव निवास नहीं करता? बताइए, which is the continent where there is no permanent human habitation, मतलब कोई भी परमानेंट वहां निवास नहीं करता बेटा, वहां केवल नॉर्मल समझिए शोध कार्य या फिर किसी एक्सपेरिमेंट करने के लिए जाया जाता है। बताइए क्या एशिया महाद्वीप, एशिया महाद्वीप तो हम रहते हैं ना, स्थायी निवास है हमारा, ठीक है। अफ्रीका महाद्वीप में भी कुछ लोग सभी रहते, बहुत लोग रहते हैं, दक्षिण अमेरिका में भी बेटा। तो बच गया कौन सा? अंटार्कटिका ना। अंटार्कटिका में बेटा केवल शोध कार्य, हाँ एक्सपेरिमेंट वगैरह जो होते हैं केवल शोध कार्य के लिए वहां लोग जाते हैं, वहां कोई रहता नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी। मैंने बताया था ना टोटल सात कॉन्टिनेंट है बेटा, कौन कौन से बताए थे? पहला North America, South America, Europe, Africa, Asia और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, ओसेनिया, ठीक है, हाँ ओशनिया बोल, बोला जाता है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। अब बच गया कौन सा? अंटार्कटिका, ठीक है, अंटार्कटिका, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे चौड़ी नदी, the widest river क्या है बेटा इन द वर्ल्ड, बताइए widest river in the world कौन सी है? कौन सी है बेटा? विश्व की पूछा जा रहा है। भारत की अगर सबसे लंबी नदी बोला जाए गंगा नदी, चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र नदी, और अगर बोल दिया जाए विश्व की सबसे लंबी नदी तो नील नदी, लेकिन चौड़ी पूछा जा रहा है तो चौड़ी नदी बेटा अमेज़न रिवर। कौन सी? अमेज़न नदी, याद रहेगी अमेज़न, याद रहेगा अमेज़न, याद रखिएगा बेटा अमेज़न। अब पूछा जा रहा है ग्लोब पर पश्चिम से पूर्व तक विषुवत रेखा के समानांतर खींची गई काल्पनिक रेखा को क्या कहा जाता है? इमेजिनरी लाइन ड्रॉन क्या है parallel to the equator from the west to east on the globe. देखिए बेटा ये अपना ग्लोब है, मान लीजिए पृथ्वी है, ठीक है, मान लीजिए पृथ्वी आपकी, तो क्या हो रहा है, जैसे इक्वेटर बीच से जाता है बेटा, ठीक है, तो इधर से यहां से ऐसे खींची गई पैरेलल लाइन, तो उसे क्या कहा बेटा? अक्षांश बताया था ना मैंने, अक्षांश क्या बताया था, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड बताया था ना मैंने, तो इसे क्या बोला जाता है बेटा? लैटिट्यूड। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ठीक है, लैटिट्यूड। अगर फिर बोला जाए कि उत्तरी ध्रुव और पूर्वी ध्रुव को मिलाने वाली समानांतर रेखा, जैसे ये ध्रुव हो गया बेटा, ये उत्तरी ध्रुव, ये दक्षिणी ध्रुव, तो ऐसी ऐसी रेखा जो होगी बेटा वो क्या है? देशांतर यानी लॉन्गिट्यूड, और जो ऐसी रेखाएं होती है वो क्या है बेटा, क्या है? अक्षांश रेखा है, लैटिट्यूड लाइन। याद रहेगा सभी को? कोई भूलेंगे तो नहीं, बताइए मुझे, सभी को याद है? देखिए ये अपनी विषुवत रेखा है ना, बीस से जीरो, जीरो डिग्री से उसके समांतर ही तो है बेटा, उसी के सीधे देखिए ऐसे ये अक्षांश लैटिट्यूड ना, याद रखिएगा। नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है बताइए मुझे, कौन बताएगा? नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में बेटा? छह क्षेत्रों में। पहले पांच क्षेत्रों में दिया जाता था, लेकिन उसको बढ़ा के उन्नीस सौ उनहत्तर में अर्थशास्त्र को भी जोड़ दिया गया। कौन कौन से सब्जेक्ट मुझे बताएंगे? एक, दो, तीन, चार, पांच और छह। छह के नाम लिखेंगे, मैं भी बता देता हूं, देखिए किसमें किसमें दिया जाए। साहित्य, लिटरेचर, शांति, पीस, ठीक है, फिजिक्स, भौतिक और केमिस्ट्री, रसायन, मेडिसिन, चिकित्सा क्षेत्र में, और बच गया एक और कौन सा? अर्थशास्त्र, जब उन्नीस सौ उनहत्तर से स्टार्ट हुआ है। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई बेटा? उन्नीस सौ एक से, और उन्नीस सौ उनहत्तर में छठवां जो क्षेत्र था अपना इकोनॉमिक्स या फिर अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिलना स्टार्ट हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, नौसेना के सर्वोच्च क्या है रैंक के अधिकारी को क्या कहा जाता है बताइए? What is the highest ranking officer of navy? Air chief marshal या फिर क्या बोला विंग कमांडर बेटा, या फिर क्या है एडमिरल, या फिर मर्चेंट, क्या कहा जाता है बताइए? मर्चेंट नेवी कहा जाता है क्या, या एडमिरल कहा जाता है? एडमिरल बेटा। अगर वायुसेना का पूछा जाए, वायुसेना का पूछा जाए तो क्या, वायुसेना का पूछा जाए तो एयर चीफ मार्शल, लेकिन हमसे पूछा क्या गया है क्या नौसेना, इंडियन नेवी, तो फिर बेटा क्या आएगा ऑप्शन सी एडमिरल रहेगा याद, एडमिरल। अभी कौन है हमारे बताइए, प्रमुख कौन है नौसेना प्रमुख? इंडियन नेवी के जो चीफ है कौन है बेटा, कौन है? आर हरि कुमार। सभी को नाम लिखना है ना, और आंसर तो बताते ही चलना है। रेशे से धागे बनाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है बताइए? What is the process to making thread from the fibre called? मतलब जो हमारे पास रेशा आता है ना बेटा, जैसे कि आप समझिए रेशा, जैसे हम कपास की बात करें, ठीक है, कपास से जो रुई आती है रेशा, उसको क्या तान के हम क्या बनाते हैं बेटा, ठीक है, उसको और ज्यादा करके रेशा बना दिया जाता है, ठीक है, ठीक है, उसको क्या रेशा बना दिए। अब रेशे से हम क्या करते हैं बेटा, रेशे से धागा बनाना है हमको, तो रेशे को क्या है, देखो अंगूठे के बीच फंसाया जाता है, उसको खींचा जाता है, तो ये क्या है, धागे के रूप में, तागा बोलते हैं जिसको, तागा या धागा बोल दीजिए आप, उस रूप में आ जाता है। अब जैसे कि आप देखा होगा आपने कि महात्मा गांधी जी को जब वो क्या चरखे से, तो कताई का ही कार्य किया जाता था बेटा, कताई, रेशे से धागा बनाने की प्रक्रिया क्या बोलते हैं बेटा, कताई, स्पिनिंग। स्पिनिंग, स्पिनिंग का काम किससे, जो यंत्र हो, जैसे आप चरखे से भी किया जाता है, पहले समय में चरखे से किया जाता है, अब तो और नए नए इंस्ट्रूमेंट आ गए हैं, पहले के समय चरखे से किया जाता है, उसको बोलते हैं कताई। रेशे से धागा बनाने की प्रक्रिया कताई। अब धागा बन चुका है बेटा, अब क्या करेंगे, धागे को हम क्या करें, बुनाई कर देंगे ना, जैसे कि घर में आपके लिए स्वेटर बुना जाता होगा तो देखिएगा दो तागा या धागा के सेट को हम आपस में व्यवस्थित रूप से जमाते हैं सेट, तो उसे क्या बोलते हैं, बुनाई। और बंधाई क्या होता है बेटा, जैसे आप मोजा आप देखा होगा, मोजा, उसमें आप किसी भी एक रस्सी को खींचिए, एक धागे को खींचिए तो पूरा मो, मोजे की जो सिलाई है वो निकल जाती है ना बेटा, ठीक है, जो उसका जो मतलब बंधाई होती है वो निकल जाती है। तो क्या होता है, एक किसी एक टुकड़े को बनाने के लिए हम बंधाई का यूज करते हैं, जिसमें ए, एक उस पर डिपेंड करता है, एक धागा आप खींचेंगे तो पूरा खुल जाएगा, ठीक है, पूरा जो है अपना जो, हाँ ठीक है, जो जितना निर्माण है ना वस्त्र का, जैसे एक टुकड़ा इतना बनाया तो किसी एक धागे, मतलब जो बंधाई हुई है एक धागे के, देखिए मैं बता देता हूँ, ठीक है, तो कोई एक धागा, एक धागे को निकालेंगे तो पूरी जो, हाँ, पूरा बंधाई जो है निकल जाएगी। और बुनाई में क्या है बेटा कि दो धागे को व्यवस्थित रूप से सेट करके जमाने से, उसके बाद फिर धीरे धीरे किसकी शुरुआत हुई बेटा, सिलाई की। सिलाई बाद में जब सुई की खोज हुई, सुई की खोज हुई उसके बाद सिलाई स्टार्ट हुआ। पहले क्या है, बुनाई करके ही पहन लेते थे बेटा, ठीक है, बुनाई और बंधाई। तो इसका आंसर क्या होगा, रेशे से धागा या फिर तागा बनाने की प्रक्रिया को हम कहते हैं बेटा स्पिनिंग या कताई, ठीक है। इसके लिए हम चरखे का भी यूज करते थे। और बंधाई के लिए जो बेटा बुनाई के लिए, बुनाई के लिए करघा यूज करते थे, करघा, लूम्स बोलेंगे जिसे, लूम, ठीक है। और तो धागे से याद रहेगा, जैसे कि अपने पास बेटा देखिए सबसे पहले क्या होता है, जैसे कि आपको मैं बता दूं कपास की, ठीक है, तो उसमें बीज में क्या, बीच में बीज होता है, उसको बीज को निकाल के अलग कर दिए हम, अलग करने के बाद जो हमारे पास रुई के जैसे बचता है उसको खींच के हम क्या धागा बना, क्या बनाते, धागा या तागा बनाते। आग बुझाने के लिए अग्निशमक यंत्रों में कौन सी गैस भरी जाती है, बताइए, बताइए बेटा, आग बुझाने के लिए कौन सी गैस भरी जाती है? क्या ऑक्सीजन गैस है, ठीक है, आर्गन है, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन। आग जलाने के लिए तो, और आग लगाना है तो ऑक्सीजन, आग लगाना है तो ऑक्सीजन, लेकिन बुझाने के लिए बेटा ऑप्शन सी कार्बन डाइऑक्साइड। बुझाने के लिए ऑप्शन कौन सा ऑप्शन बताइए, ऑप्शन सी ना, कार्बन डाइऑक्साइड CO2। ऊर्जा देने वाला भोजन किसे कहा जाता है बताइए? एनर्जी गिविंग फूड। एक बताया था बॉडी बिल्डिंग फूड, एक एनर्जी गिविंग फूड, और और क्या बताया था? बीमारियों से लड़ने के लिए भी फूड बताया था मैंने, सब कुछ बताया ना। तो बताइए ऊर्जा देने वाला भोजन किसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है? वसा, फैट, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, या फिर प्रोटीन। प्रोटीन को क्या बताया था मैंने? बॉडी बिल्डिंग, मतलब शरीर के ग्रोथ के लिए कि, किसके लिए प्रोटीन का यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन ऊर्जा मिलना, जो हमको त्वरित ऊर्जा चाहिए ना, एनर्जी चाहिए, दिन भर काम करने के लिए एनर्जी चाहिए ना, तो किससे मिलती है बेटा? वसा और कार्बोहाइड्रेट दोनों से मिलती है। लेकिन हम क्या है, वसा का सेवन ज्यादा अधिक नहीं करते, इसलिए क्योंकि वो जो शरीर के लिए, सेहत के लिए ज्यादा सही नहीं होती, ठीक है। वसा और कार्बोहाइड्रेट दोनों, इस तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, ए, ए और ए और बी दोनों, ठीक है, ए और बी दोनों होगा बेटा, ऑप्शन डी। अगर मैं एक बात बताऊं आपको, same amount, same amount of मैं अगर फैट एंड कार्बोहाइड्रेट रखूं तो ज्यादा एनर्जी मिलेगी हमको वसा में, लेकिन वो वसा में, ठीक है, फैट में, लेकिन सेहत के लिए नहीं होते। इसलिए क्या है, जो ऊर्जा देने वाले फूड दोनों है, वसा और कार्ब कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, याद रहेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महानदी किस राज्य से संबंधित है बताइए मुझे। महानदी किस राज्य से संबंधित है? महानदी उत्तर प्रदेश से संबंधित है, गोवा से, झारखंड से या छत्तीसगढ़ से? बेटा महानदी का संबंध है छत्तीसगढ़ राज्य, ऑप्शन डी से। महानदी कहाँ? छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले से सिहावा पर्वत से निकलती है, ठीक है। महानदी पर ही अपना हीराकुंड डैम बना है, उत्तर कहाँ? उत्तर प्रदेश नहीं, उड़ीसा राज्य में, याद रहेगा। हीराकुंड डैम भारत का सबसे लंबा डैम उड़ीसा में महानदी पर ही बना हुआ है। <coughs> बताइए सबसे चमकीला ग्रह किसे कहा जाता है? Brightest planet. टोटल कितने ग्रह बताए थे मैंने? आठ। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, शनि, बृहस्पति, अरुण, वरुण, ठीक है, याद रहेगा सभी को। मरकरी, वीनस, और बताइए Earth, Mars, Saturn, Jupiter, Uranus, Neptune, याद रहेगा सभी को, ठीक है। तो बताइए चमकीला ग्रह किसे कहा जाता है बेटा? शुक्र को, वीनस, ठीक है। नीला ग्रह अगर पूछा जाए ब्लू प्लेनेट तो अपनी किसको, किसको बेटा? अर्थ ना, जहां हम रहते हैं, पृथ्वी पर ही तो रहते हैं ना। बुध को क्या बोला जाता है बेटा? स्मॉलेस्ट प्लेनेट, छोटा, ठीक है। शनि।
याद रहेगा सभी को? टोटल आठ। और किसे हम जैसे बौना ग्रह किसे कहते हैं? आपके लिए होमवर्क एक और है कि बौना ग्रह किसे कहा जाता है? बौना ग्रह ग्रह किसे कहा जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारापुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में है? बताइए, in which state the Tarapur nuclear power plant located? बताइए, भारत का पहला परमाणु संयंत्र है जो ये है ना, कहां स्थापित किया था? तारापुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र नाम है, लेकिन किस राज्य में, किस राज्य में बेटा? ऑप्शन कहां है बताइए, देखता हूं आप कौन सही करता है, देखता हूं आप सभी को याद है कि नहीं। मैंने जानबूझ के इसमें ऑप्शन ही नहीं दिया बेटा, ऑप्शन ही नहीं है इसमें, ऑप्शन है ही नहीं ना। तारापुर परमाणु संयंत्र पूछा जा रहा है, ठीक है, तो इसका आंसर होगा बेटा महाराष्ट्र। क्या होगा? महाराष्ट्र। देखते हैं आप सभी लगा देते हैं कुछ ना कुछ, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे, लेकिन इसमें ऑप्शन छूट गया बेटा, महाराष्ट्र याद रहेगा ना, महाराष्ट्र। तारापुर परमाणु संयंत्र कहाँ है बेटा? महाराष्ट्र, याद रखिएगा ना, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के आपको राजधानी कैपिटल बतानी है और चीफ मिनिस्टर का नाम बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, संविधान का जब निर्माण हुआ था उस समय संविधान में कितने आर्टिकल या अनुच्छेद थे बताइए? The how many article were the constitution at the time of constitution making? जब बना संविधान, जब निर्माण हुआ बेटा उस समय कितने अनुच्छेद या फिर आर्टिकल थे, कितने थे बताया था मैंने, तीन सौ पंचानवे, दो ऑप्शन में तीन सौ पंचानवे, इसको आप कर लीजिए तीन सौ निन्यानवे कर लीजिए, ठीक है, इसको तीन सौ निन्यानवे कर लीजिए, इसको तीन सौ पंचानवे, तो कितने थे बेटा? तीन सौ पंचानवे। और वर्तमान में कितने हैं? चार सौ सत्तर लगभग, ठीक है, लगभग चार सौ सत्तर। और अगर मैं पूछा जाऊं अनुसूची और खंड भाग की बात करूं, शेड्यूल, तो टोटल अनुसूची कितनी थी बेटा? जब कब जब निर्माण हुआ था तब आठ अनुसूची थी, ठीक है, अनुसूची अब कितनी हो गई है? बारह। और कितने बाईस भाग थे, अब वो कितने हो गए हैं? पच्चीस भाग। और अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे थे जब निर्माण के समय, और अब कितने हो गए हैं? लगभग चार सौ सत्तर के आसपास। याद रहेगा आर्टिकल। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है बताइए? Which is called the fuel of the future बेटा, फ्यूचर, भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? कौन बताएगा मुझे भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? यूरेनियम को कहा जाता है, हाइड्रोजन को कहा जाता है, या पेट्रोलियम को कहा जाता है, या फिर नाइट्रोजन, किसे कहा जाता है बेटा? कौन बताएगा मुझे आंसर कि भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? भविष्य का ईंधन कहा जाता है बेटा हाइड्रोजन को। किसे कहा जाता है? हाइड्रोजन, ऑप्शन बी हाइड्रोजन को, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि वायुमंडल में सब सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है, तो क्या आंसर बताएंगे आप सभी? नाइट्रोजन। वायुमंडल में अगर पूछा जाए तो अठा, कितना? अठहत्तर परसेंट, सेवेंटी एट परसेंट लगभग क्या है? नाइट्रोजन सबसे अधिक, ठीक है। अगर पूरे ब्रह्मांड में, यूनिवर्स में पूछूं मैं, यूनिवर्स में सबसे अधिक कौन सी गैस बेटा, तो क्या बताएंगे आप?
हाइड्रोजन। याद रखिएगा ना, ब्रह्मांड और वायुमंडल में दोनों में अंतर है, मैं बता चुका हूं आप सभी को, याद रखिएगा। अगर आपसे ब्रह्मांड पूछ लिया जाए या फिर आपसे वायुमंडल पूछ लिया जाए। निम्न में से कौन जल में घुलेगा बेटा बताइए? डिजॉल्व इन वाटर, जल में घुलेगा क्या? शक्कर तो घुल जाता है ना, जब आपने मीठा पानी किसी को पिलाना रहता है, आपको शरबत बोला जाए, ठीक है, तो आप नमक शक्कर डालते हैं ना तो मिल जाता है ना, पूरा घुल जाता है, उसमें आप नींबू भी डालते हैं, आराम से पूरा घुल जाता है। लेकिन कौन सा पदार्थ है जो जो जल में घुलेगा? क्या मिट्टी पूरी तरीके से जल में विलय है बेटा? बताइए, पूरी तरीके से सॉल्यूबल है क्या? मतलब पूरी तरीके से विलय है? नहीं है ना। चौक पाउडर ये भी नहीं मिलता, ठीक है, ये भी नहीं मिलता बेटा। तेल, तेल की तो परत बन जाती है ऊपर, पानी में मिलाया जा सकता है क्या? पूरी तरीके से विलय है? नहीं ना। तो बच गया कौन बेटा? नमक, नमक। तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा, नमक। कौन सा जल में घुलेगा बेटा पूरी तरीके से? ऑप्शन डी नमक। और बेटा जो चौक पाउडर है वो भी पूरी तरीके से नहीं घुलता, एक बार ट्राई कीजिएगा, एक बार आप मिट्टी लेके देखिए, पानी में डालिए, पूरी तरीके से नहीं घुलेगा। एक बार चौक का पाउडर डाल के देखिए, तेल डाल के देखिए, लेकिन फिर आप नमक डालिए और उसको मिलाइए, पूरी तरीके से घुल जाएगा, ठीक है। लेकिन एक होता है बेटा कि जैसे आपने आधा गिलास पानी लिया है, उसमें आपने नमक डाल दिया, ठीक है, घुल गया, और नमक डालते जा रहे हैं, तो एक स्थिति ऐसी आएगी जब घुलना बंद हो जाएगा, उसे क्या कहेंगे? संतृप्त विलयन, सेचुरेटेड क्या बेटा, सेचुरेटेड क्या, याद रखिएगा ना, संतृप्त विलयन, सैचुरेटेड सॉल्यूशन, याद रखिएगा। तो फिर क्या होता है, उसको फिर गर्म कीजिए, फिर मिलाएंगे तो मिल जाएगा। गर्म करने से और अधिक मात्रा में हम विलेय पदार्थ को मिला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, प्रोटोजोआ के कारण निम्न में से कौन सा रोग होता है? मैंने बताया था ना, सूक्ष्म जीव रोगाणु कारक होते हैं। सूक्ष्म जीव रोगाणु कारक कौन कौन से प्रकार के? वायरस, विषाणु, ठीक है। और क्या बताया था मैंने? प्रोटोजोआ बताया था आपको, जीवाणु बैक्टीरिया बताया था, फंगस बताया था, अलगी बताया था, बताया था ना। ये सब सूक्ष्म जीव हैं जो रोगाणु कारक होते हैं। तो प्रोटोजोआ भी एक सूक्ष्म जीव है, माइक्रो, ठीक है। तो आपको बताना है कि प्रोटोजोआ कारण निम्न में कौन से रोग होते हैं? पेचिस या मलेरिया बेटा, या फिर पायरिया, या फिर उपयुक्त में सभी। सभी बेटा प्रोटोजोआ से सभी होते हैं, ठीक है। प्रोटोजोआ से सभी, जितने भी तीन रोग लिखे हैं सभी प्रकार के रोग होते हैं प्रोटोजोआ से। सभी प्रकार कहने के बाद जो लिखे हुए हैं वो ना, अगर आपसे मैं पूछ लूं बेटा टाइफाइड, टाइफाइड किसके कौन से सूक्ष्म जीव से होता है, इसका आंसर आपको देना है। टाइफाइड किसके कारण होता है बेटा? टाइफाइड क्या बैक्टीरिया से बेटा, या फिर वायरस से, या फंगस से, या फिर अलगी से? बताना है आपको ना, इसका है आपके लिए होमवर्क है। मैं लगातार कुछ कुछ बीच में कुछ कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क देता जा रहा हूं, तो आप सभी को को आंसर देना, तब तो मैं समझ जाऊंगा आप पूरा वीडियो देख रहे हैं बेटा। इसी प्रकार के क्वेश्चंस आने वाले आपके एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी का, मैं बार बार बोल रहा हूं, इसको मिस नहीं करना, आपको जरूर देखना है, ठीक है।
अब बताइए मुझे काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? In which state the Kaziranga national park located बेटा? असम, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड या फिर आंध्र प्रदेश? किस राज्य में है बेटा बताइए मुझे, किस राज्य में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क किस राज्य में बेटा? असम में है ना, असम में। ऑप्शन ए याद रखिएगा। किसके लिए फेमस है? एक सींग वाले गेंडों के लिए, ठीक है, एक सींग वाले गेंडे के लिए जो है बेटा फेमस है अपना काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, या ठीक है, याद रहेगा, काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है, एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है। निम्न में से कौन तना है बेटा? स्टेम कौन है बताना है। जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं ना उसमें से कौन स्टेम है, मतलब तना है बताना है ना। बताइए, गाजर जड़ है या तना है, मूली जड़ है या तना है, या फल है या फूल है, क्या है? आलू जड़ है या तना है, इनमें से कोई नहीं। बताइए, मैं आपको बता चुका हूं ना, तना क्या है? आलू केवल क्या है बेटा? आलू तना है। देखिए तना क्या क्या बताया था आपको, याद रखिए, आलू, ठीक है, प्याज और अदरक बताया था, अदरक बताया था, याद है? अच्छा ये तो एक सेकेंड, पोटैटो, ओनियन और जिंजर बताया था। ये तीनों क्या है बेटा? स्टेम है, स्टेम, स्टेम है, याद रहेगा स्टेम। और जड़, जड़ में बेटा गाजर हो गई, मूली हो गई। और जड़ ऐसा नहीं है कि आप ऐसा समझते हैं कुछ बच्चे कि जमीन के अंदर हो वो सभी जड़, ऐसा नहीं है बेटा। जो ऐसा जनरली होता है लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। जड़ तो जमीन के बाहर भी, जैसे आपने बरगद का पेड़ देखा होगा बेटा, वहां जड़ जो होती है जमीन के बाहर होती है, ठीक है, याद रखिए क्वेश्चन को घुमा भी सकता है बेटा, ठीक है। तो इसमें से क्या आएगा? ऑप्शन सी आलू, ऑप्शन सी आलू। नीलगिरी पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी, मैंने आपको बताया था ना पर्वत श्रृंखला बेटा ऐसी ऐसी, ठीक है, इसमें सबसे ऊंची चोटी क्या होगी बेटा? ये वाली, ठीक है, ऊंची चोटी ऐसी ही होती है पर्वत श्रृंखला। जैसे आपको बताया अरावत, अरावली पर्वत श्रृंखला, ठीक है, तो उसके सबसे ऊंची चोटी मैंने बताया था गुरु शिखर, बताया था ना, अरावली सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला पूछा जाए तो अरावली, ठीक है। तो अब इसमें पूछा जा रहा है कि नीलगिरी पर्वत श्रृंखला है बेटा, उसकी सबसे ऊंची चोटी, अभी मैंने बता दिया गुरु शिखर किसकी बेटा? अरावली, ठीक है। नंदा देवी, नंदा देवी नहीं बेटा, नंदा देवी भी नहीं, ठीक है। तो बच गया डोडा बेटा बेटा, या फिर बोला जाए के टू, बताइए कौन सा? के टू, के टू क्या है बेटा? काराकोरम पर्वत श्रृंखला है, उसकी सबसे ऊंची चोटी के टू है, ठीक है। तो डोडा बेटा है बेटा, कौन सा है? नीलगिरी पर्वत जो है बेटा श्रृंखला वो कहाँ है? तमिलनाडु राज्य, कहाँ है? तमिलनाडु राज्य में है, और, और उसकी सबसे ऊंची चोटी है बेटा ऑप्शन बी डोडा बेटा, याद रखिएगा, ठीक है। नीलगिरी पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा, याद रहेगा सभी को, भूलेंगे तो नहीं, ठीक है। नंदा देवी कहाँ है बताइए, उत्तराखंड या सिक्किम? आप सभी को कमेंट करके बताना है, ठीक है, कि नंदा देवी कहाँ है, उत्तराखंड या फिर सिक्किम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, निम्न में से कौन सा विशालतम रेगिस्तान है? मतलब बोला जा रहा है लार्जेस्ट डिजर्ट, बताइए रेगिस्तान, सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा बेटा? सहारा रेगिस्तान है, गोबी रेगिस्तान है, या लीबियन रेगिस्तान है, Libyan desert, Gobi desert, Sahara desert, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा है सबसे बड़ा रेगिस्तान, कौन सा है बेटा? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी? बताइए बेटा। ऑप्शन ए ना, ऑप्शन ए सहारा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, पूछा जाता है। क्वेश्चन सिंपल से है बेटे, बस आप सभी को वहां पे थोड़ा सा दिमाग लगाना है, आंसर बहुत बहुत सिंपल क्वेश्चन आएंगे आपके पेपर में। भाषा के आधार पर गठित होने वाला प्रथम राज्य, which is the first state to format on the basis of language, मतलब भाषा के आधार पे ऐसा कौन सा राज्य है जिसका गठन किया गया था, भाषा के आधार पे पूछा जा रहा है, ठीक है, भाषा के आधार पे कौन सा राज्य। उससे पहले बेटा किसे प्र, प्रशासनिक स्तर पे, मतलब एडम, हाँ एडमिनिस्ट्रेशन के बेस पे किया जाता था, लेकिन भाषा के आधार पे आंध्र प्रदेश बेटा, कौन सा? ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश ऐसा पहला राज्य है जिसे भाषा के आधार पर गठित किया गया था। अब आप सभी को आंध्र प्रदेश की राजधानी, वहां के चीफ मिनिस्टर का नाम लिखना है। ये सभी आपके लिए होमवर्क है, जितने भी मैं बताते जा रहा हूं शुरू से लेकर लास्ट तक सभी को सुनना है और अच्छे से आंसर देना है, ठीक है। आप भी मेहनत कीजिए, हम हम सभी आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेके आ रहे हैं, आपको पढ़ाया जा रहा है, आप मेहनत कीजिए, पढ़ाई कीजिए। आठ जनवरी को है बेटा आप सभी का एग्जाम ना, आठ जनवरी को है। बताइए क्या है लोनार झील किस राज्य में, बताइए which of the state क्या है लोनार झील किस राज्य में है? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी, ये तो सिंपल सा है ना। ऑप्शन ए बेटा महाराष्ट्र में है। क्या है लोनार झील, उल्का पिंड के कारण इसका निर्माण, एकमात्र ऐसी झील है जिसका निर्माण उल्का पिंड के, हाँ उल्का पिंड के कारण हुआ था। क्या है बेटा महाराष्ट्र में लोनार झील, याद रखिएगा। इनपुट डिवाइस बेटा, निम्न में से इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो क्या बताया था मैंने, ऐसी डिवाइस जिसके माध्यम से सूचना को प्रेषित किया जाता है, ठीक है, जिसे निर्देश दिया जाता है, इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं, ऐसी डिवाइस को हम बोलते हैं इनपुट डिवाइस। और जो भी हम निर्देश इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं उस पर वर्क होता है, उसके बाद जो रिजल्ट है जिस डिवाइस के माध्यम से हमको दिखता है उसे बोलते हैं आउटपुट डिवाइस, ठीक है। तो इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस समझ गए, जैसे समझिए बार बार समझा। पेन है बेटा, पेन है, पेन से मैं यहां लिखा तो ये पेन क्या बेटा इनपुट डिवाइस, मैं अभी इनपुट दूंगा, ठीक है। जैसे मैं यहां पे लिख रहा हूं बेटा, यहां पे मैंने लिखा बेटा गौरव, ठीक है। देखिए ये इनपुट डिवाइस है, इसके माध्यम से मैंने लिखा, ठीक है। और जो आपको मॉनिटर, मतलब जो आपको जो स्क्रीन दिख रही है बेटा आउटपुट डिवाइस है, पेन इनपुट डिवाइस, और जो सामने आपको दिख रहा है वो क्या है, मॉनिटर पे जो दिख रहा है, मॉनिटर जो है क्या है आउटपुट डिवाइस। के माध्यम से आप दिख देख पा रहे हैं जो मैंने लिखा वो दिख रहा है ना, प्रोसेसिंग होने के बाद दिख रहा है ना आपको, इनपुट डिवाइस, और ये बेटा आउटपुट डिवाइस। उसे देखिए मॉनिटर, ये तो मॉनिटर ही है ना, बड़ा मॉनिटर, तो ये भी बेटा आउटपुट हो गया। प्रिंटर, प्रिंटर क्या है बेटा बताइए, प्रिंटर भी उसमें आउटपुट मिलता है ना हमको प्रिंट करने के बाद, ठीक है। स्पीकर, स्पीकर में आवाज आती है ना, आउटपुट आती है जो भी हम इनपुट दे रहे हैं, ठीक है। तो ये तीनों हो गए आउटपुट। बच गया स्कैनर बेटा, स्कैनर में आप कुछ भी डॉक्यूमेंट रखेंगे, स्कैन होने के बाद आपको मॉनिटर पे दिखता है, तो स्कैनर क्या है बेटा इनपुट।
ठीक है, इनपुट है। स्कैनर क्या है बेटा? इनपुट है, याद रखेंगे। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी सभी को याद रखना है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, याद रहेगा सभी को, भूलेंगे तो नहीं, ठीक है। अगर एक और ऑप्शन आउटपुट में बता दूं, प्रिंटर आ जाए, स्पीकर, प्लाटर आ जाए, ठीक है, तो याद रखिएगा आप सभी। बताइए संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन का उल्लेख है बेटा? संविधान संशोधन का मतलब कि जो कॉन्स्टिट्यूट क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट का, जो उसमें संशोधन, संशोधन क्यों किया जाता है, उसमें सुधार के लिए, नए नियमों को जोड़ने के लिए संशोधन किया जाता है। वही पूछा जाता है कि संविधान के कौन से भाग में, टोटल मैंने क्या बताए थे, जब निर्माण हुआ था तो 22 भाग थे, अब कितने भाग हो गए, 25 भाग। तो वही आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा भाग है जिसमें जो है कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट का उल्लेख है, ठीक है, क्या है बेटा, उल्लेख है, जिसमें प्रोसेस है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का। किसमें बेटा, भाग 20। कौन सा भाग, 20, याद रहेगा सभी को, part 20, option A, option A, भाग 20 में संविधान के क्या है, संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है, ठीक है, प्रोसेस ऑफ क्या है, अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। अब बताइए भारत का सबसे ऊंचा दर्रा, भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा बेटा? दर्रा क्या बताया था, पास। दर्रा यानी कि पास क्या होता है, दो पहाड़ों के बीचों से जो रास्ता जाता है बेटा, प्राकृतिक रूप से रास्ता बन जाता है आवागमन के लिए, किसी कार्य के लिए जो रास्ता होता है, दो पहाड़ों के बीच में या बहुत सारे पहाड़ उनके बीच में कोई रास्ता होता है ना आवागमन के लिए, आने जाने के लिए प्राकृतिक रूप से निर्मित हो, उससे क्या होता है बेटा, दर्रा कहा जाता है। पूछा जाता है सबसे ऊंचा दर्रा, सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? थालघाट दर्रा, थालघाट पास, काराकोरम पास, या फिर बुर्जिल पास बेटा, या फिर अचानक मार पास, कौन सा है बताइए? सबसे ऊंचा दर्रा बोला जाता है, जा रहा है, लंबा नहीं ऊंचा, हाइट वाइज सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? सबसे ऊंचा दर्रा बेटा ऑप्शन बी काराकोरम दर्रा, याद रहेगा, काराकोरम दर्रा भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। समुद्र की गहराई मापी जाती है बेटा, the depth of the sea is measured by, किसमें मापते हैं? मतलब आपको यंत्र नहीं बताना, यंत्र मैं आपको बता देता हूं कि समुद्र की गहराई मापने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट या फिर यंत्र का उपयोग किया जाता है, उसका नाम है बेटा फैदोमीटर। क्या है? फैदोमीटर। लेकिन अब पूछा जा रहा है किसमें मापी जाती है, यूनिट पूछा जा रहा है सेंटीमीटर में, फैदम में, एक क्या है किलोमीटर में, या फिर नॉटिकल मील में। आप सभी को बताना है मुझे, ठीक है, बताएंगे ना सभी? ठीक है, बताइए मुझे कि समुद्र की गहराई को किस यूनिट से मापते हैं। जैसे आपको बेटा अपनी हाइट बतानी है तो आप किसमें बताते हैं, ज्यादातर कितने फुट इतने इंच है, सेंटीमीटर में बताते हैं। लेकिन जो नॉर्मल यूज होते हैं, जो नॉर्मल किसमें यूज है, फुट में ही तो, क्या फीट में ही तो बताते हैं ना कि मेरी पाँच फीट हाइट है, फिर उसको कन्वर्ट किया जाता है। जैसे आप कहीं पे किस कुछ फॉर्म वगैरह भरते हैं तो वहाँ पे सेंटीमीटर में आपकी हाइट पूछ ली जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा क्या है, समुद्र की गहराई को जनरली किसमें मापते हैं बेटा, फैदम में। किसमें? फैदम में, ठीक है, याद रहेगा, वन फैदम।
वन फैदम इक्वल टू बेटा बेटा सिक्स फीट, कितना याद रहेगा? सिक्स फीट, ठीक है। वन फैदम इक्वल टू छह, छह फीट के बराबर होता है। अब एक फीट में एक जो फीट होता है उसमें कितने इंच होते हैं ये आप बताएंगे मुझे। एक फीट में बारह इंच होते हैं, मैं, मैं ही बता दिया। एक इंच में कितने सेंटीमीटर है आपके लिए होमवर्क है। एक किसमें मापते हैं बेटा? ऑप्शन बी। समुद्र की गहराई किस यूनिट में नापते हैं बेटा? फैदम में, और जो यंत्र होता है उसे फैदोमीटर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्वतों पर चढ़ने के लिए बेटा क्या कर, पता ही हम आगे की ओर झुकना चाहिए। जब हम पर्वत मतलब ऊंची ऊपर चढ़ रहे हैं ना, ऊपर की ओर, तो हमें आगे की ओर झुकना चाहिए, सीधे चलना चाहिए, तिरछा चलना चाहिए, पीछे की ओर झुकना चाहिए? बताइए मुझे, बताइए। जब आप पर्वत पे चढ़ते हैं तो आपको आगे की ओर झुकना चाहिए, पीछे की ओर, तिरछा या फिर सीधा चलना चाहिए? सीधा चल के देखिए, ऐसा गिर नहीं जाएंगे। देखिए आप जब सीधे खड़े होते हैं, जो आपका जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्व केंद्र होता है, आपके पैरों के बीच से होकर जाता है। देखिए मैं सीधा खड़ा हूं, ठीक है, तो जो हमारा जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो हमारे पैरों के बीच से जा रहा है, तो मैं सीधा खड़ा हो पा रहा हूं। अब मैं सीधा चल रहा हूं, देखिए सीधा चल रहा हूं। जब मैं सीधा चल रहा हूं तो हमारे पैरों के साथ जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो आगे बढ़ रहा है, आगे बढ़ रही है ना, ठीक है। अब लेकिन जब मैं पहाड़ों पर चल रहा हूं, ठीक है, पहाड़ों में ऊपर की ओर, तो जो हमारी सेंटर ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्व केंद्र है, वो आगे की ओर बढ़ जाता है, ठीक है। तो हमको क्या संतुलित करना है ना, संतुलित रूप से चलना है, हमको गिरना तो है नहीं। तो हम क्या बेटा, अगर हम सीधा चलेंगे मान लीजिए पहाड़ में, तो पीछे गिर भी तो सकते हैं ना, पीछे गिर नहीं जाएंगे क्योंकि हम ऊपर की ओर चढ़े और सीधा चल रहे हैं, पीछे गिर जाएंगे। तो हमारा गुरुत्व केंद्र सेंटर ऑफ ग्रेविटी आगे बढ़ गया बेटा, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी आगे बढ़ गया तो हमको थोड़ी आगे की ओर झुककर चलना पड़ता है, जिससे सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है संतुलित, हाँ संतुलित हो जाए, जिसके कारण हम पहाड़ पर चढ़ पाए। देखिए उसी प्रकार जब उतरते हैं बेटा, तो उतर रहे हैं हम नीचे क्यों उतर रहे हैं, ठीक है, तो हमारे सेंटर ऑफ ग्रेविटी बेटा पीछे हो जाती है। तो जब हम सीधे चलेंगे तो देखिए नीचे, जब हम सीधे चलेंगे बेटा तो गिर जाएंगे, जैसे ऐसे चल रहे हैं, ठीक है, तो हम पीछे की ओर झुकते हैं। क्या बेटा, जब हम नीचे, कहाँ, जब हम, जब हम जाते हैं बेटा नीचे जाएंगे, जब पहाड़ से नीचे उतरेंगे तो हम पीछे की ओर, क्योंकि आगे ऐसे करेंगे बेटा, जब नीचे उतरे हैं और आगे झुक के चलेंगे तो गिर नहीं जाएंगे नीचे। जब ऊपर चढ़ रहे हैं पहाड़ में तो हमारी सेंटर ऑफ ग्रेविटी आगे बढ़ गई, तो इसी उसको कवर करने के लिए, संतुलित करने के लिए, ठीक है, संतुलित रूप से चलने के लिए हम क्या आगे की ओर झुकते हैं, और जब हम नीचे उतरते हैं बेटा तो पीछे की ओर झुकते हैं, ठीक है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी को संतुलित करने के लिए। तो सिंपल सा क्वेश्चन है कि पर्वतों पर चलने के लिए हमको बेटा क्या है, आगे की ओर झुकना चाहिए। नॉर्मल चलना है मैदान में तो क्या है बेटा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी हमारे पैरों के साथ बढ़ी तो सीधा संतुलित सीधा चलिए, ठीक है। और जब पहाड़ों पे चढ़ रहे हैं तो आगे की ओर झुककर, आगे की ओर झुक, अगर पीछे की ओर देखिए आप ऊपर चढ़ रहे हैं और पीछे की ओर झुकेंगे तो गिर जाएंगे ना, सीधा चलेंगे तो भी गिर जाए, गिरने की संभावना है अगर सीधे पहाड़ अगर ज्यादा ऊंचा है, ठीक है। अगर आप नीचे उतर रहे हैं, नीचे की ओर उतर रहे हैं और आप आगे की ओर झुक रहे हैं तो भी गिर जाएंगे, इसीलिए थोड़ा पीछे की ओर झुककर चलते हैं जब हम पहाड़ों से क्या है नीचे उतरते हैं, और ऊपर चढ़ते हैं तब ऑप्शन ए आगे की ओर झुककर चलना चाहिए। याद रहना चाहिए, कॉन्सेप्ट नहीं भूलना बेटा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी गुरुत्वीय केंद्र, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चींटियां जो अपने समूह को कैसे पहचानती है? समूह को, अपने समूह की चींटियों को, ठीक है, अपने समूह की चींटियों को कैसे पहचानती है बताइए। जो होती है बेटा एंट्स रिकॉग्नाइज there, मतलब अपने जो समूह की, जो ग्रुप की जो चींटियां एंट होती है उसको कैसे पहचानती है? रंग के द्वारा पहचानती है क्या, ये इस, इनका कलर नीला है तो ये मेरे ग्रुप की है, या फिर गंध से पहचानती है, या फिर चेहरे से पहचानती है, ठीक है, या फिर बेटा किससे, एज से पहचान, बाई कलर नहीं बेटा, यहाँ पे आएगा बाई स्मेल आएगा ना। बताइए किससे, किससे से पहचानती? स्मेल से ना, गंध से पहचानती बेटा, गंध से, चेहरे से तो नहीं पहचान, चेहरे से क्या इंसान थोड़ी चेहरे से पहचान जाएंगे बेटा, ठीक है, चेहरे से नहीं, रंग से नहीं, उम्र से नहीं, बच गया कौन सा ऑप्शन बी, स्मेल से, ठीक है। बच्चों अच्छे से आप सभी को पढ़ते हुए चलना है, ऑप्शन याद रहेगा ना सभी को, कोई भूलेंगे तो नहीं ना। अच्छे से मेहनत कीजिए बेटा, बढ़िया से पढ़िए आप सभी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अच्छे से, ठीक है। इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है बताइए? Vice president, present vice president of India, Venkaiah Naidu, Hamid Ansari, Narendra Modi या फिर जगदीप धनखड़, कौन है बताइए मुझे। ये सिंपल सा क्वेश्चन आप सभी के लिए, ठीक है, कि भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट कौन है, आप सभी को बताना है। और साथ में मुझे यह भी बताना है आपको कि भारत के प्रधानमंत्री कौन है, भारत के और कौन, लोकसभा के स्पीकर मतलब लोकसभा अध्यक्ष कौन है, साथ में आपको बताना रक्षा मंत्री कौन है और गृह मंत्री कौन है, ये सब वित्त मंत्री कौन है और उपराष्ट्रपति कौन है। इतने छह सात क्वेश्चन जो मैंने पूछे हैं सभी का आंसर देना है, भूलना नहीं बेटा, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, पूछे जा सकते हैं एक आध, ठीक है। बताइए जो हृदय रोगों या हृदय रोगों का निदान और उपचार करते हैं बेटा उन्हें क्या कहते हैं बताइए। हृदय से संबंधित जो बीमारी ठीक करते हैं, हार्ट से रिलेटेड, ठीक है, बताइए। डायग्नोज द बेटा treat their heart disease and क्या है, यहाँ पे आप तो आंसर ही मिल जाएगा आपको, मैं नहीं दिखाऊंगा। मतलब कुल मिला के मैं बोलना चाहता हूं आपसे कि हार्ट या फिर ठीक है हृदय से रिलेटेड जो बीमारी का इलाज करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? क्या न्यूरोलॉजिस्ट बोलते हैं, कार्डियोलॉजिस्ट या फिर डर्मेटोलॉजिस्ट या फिर डेंटिस्ट बेटा कौन? देखिए मैं बताता हूं, न्यूरोलॉजिस्ट जो होते हैं बेटा मस्तिष्क से संबंधित, ठीक है, किससे? मस्तिष्क से संबंधित, ब्रेन से संबंधित न्यूरोलॉजिस्ट। डर्मेटोलॉजिस्ट जो होता है बेटा, जैसे कि आपकी स्किन में कोई दिक्कत है, नाखून में या फिर बाल वगैरह झड़ रहे हैं, बाल से रिलेटेड दिक्कत है, तो डर्मेटोलॉजिस्ट के पास हम जाते हैं, ठीक है, याद रहेगा। और डेंटिस्ट तो आप सभी जानते हैं दांत, तो बच गया कौन सा? कार्डियोलॉजिस्ट बेटा, हृदय संबंधी, जैसे आपको हार्ट अटैक वगैरह या फिर दिल से संबंधित कोई तो क्या बीमारी है बेटा, तो क्या है कार्डियोलॉजिस्ट, हृदय, ठीक है, हृदय रोग के लिए बेटा ऑप्शन बी कार्डियोलॉजिस्ट।
बताइए राज्यसभा के सदस्यों का अधिकतम कार्यकाल कितना होता है? What is the क्या maximum tenure of the member of the Rajya Sabha? दो वर्ष, छह वर्ष, चार वर्ष या फिर पांच वर्ष, कितना होता है बताइए। मैंने बताया था लोकसभा और राज्यसभा, ठीक है, दो प्रमुख, एक होता है निम्न सदन और एक उच्च सदन। निम्न सदन किसे कहा जाता है? लोकसभा को, उच्च सदन राज्यसभा को। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल मैंने क्या बताया था बेटा? छह वर्ष और लोकसभा के पांच वर्ष। लोकसभा अस्थायी होता है बेटा, अस्थायी सदन, और ये क्या बेटा? स्थायी सदन, ठीक है, ये कभी भंग नहीं हो सकता बेटा। क्या है कि जो छह वर्ष का जो कार्यकाल होता है उसमें हर दो वर्ष में जिनका कार्यकाल पूरा होना है उन्हें सेवानिवृत्त कर दिया जाता है, फिर नए सदस्य चुनकर आ जाते हैं, ठीक है। हर राज्यों में लोकसभा के राज्यसभा के सदस्यों के लिए सीटें रहती हैं, इतने निर्धारित हैं, वहां चुन के आ जाते हैं। हर दो साल में क्या है, जो पहले छह वर्ष जिनके कंप्लीट हो गए, दो वर्ष में उन्हें सेवानिवृत्त कर दिया गया, और बाकी जो नए सदस्य आए तो चलता ही रहता, कभी भंग नहीं होता। और लोकसभा को भंग किया जा सकता है। और इसकी अधिकतम संख्या मैंने बताई थी दो सौ पचास बेटा, बताई थी ना। और, और लोकसभा क्या बताया था मैंने, लोकसभा का पांच सौ बावन जो थे, दो एंग्लो इंडियन का पद एक सौ चारवें जो अमेंडमेंट अभी बताया ना, संशोधन के तहत हटा दिया गया, संविधान संशोधन एक सौ चार अमेंडमेंट के तहत लोकसभा में जो दो एंग्लो इंडियन का जो पद था उसे हटा दिया गया है। अब टोटल अगर लोकसभा में अधिकतम सीटें बोला जाए तो आपको क्या होगा बेटा, पाँच सौ पचास, और राज्यसभा में दो सौ पचास, याद रखिएगा। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी छह वर्ष। राज्यसभा के सदस्यों का अधिकतम कार्यकाल छह वर्ष और लोकसभा के सदस्यों का अधिकतम कार्यकाल पांच वर्ष। तो अभी हमने पूछा राज्यसभा, तो आंसर क्या आएगा बेटा, ऑप्शन बी आया ना, ऑप्शन बी था या नहीं देख लेता हूं मैं भी, हाँ ऑप्शन बी छह वर्ष। बताइए बेटा सबसे गहरा महासागर, बताया था मैंने सबसे बड़ा महासागर तो मैं आपको बता चुका हूं, कौन सा, पैसिफिक ओशियन या प्रशांत महासागर। लेकिन पूछा जा रहा है डीपेस्ट गहरा बेटा, हिंद महासागर, पैसिफिक ओशियन, आर्कटिक ओशियन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो बेटा सबसे बड़ा है, जो महासागर सबसे बड़ा है वही सबसे गहरा है, ठीक है, याद रखिए पैसिफिक ओशियन या फिर प्रशांत महासागर सबसे बड़ा भी है, सबसे गहरा भी है, ठीक है। उसके सबसे गहरे मतलब डीपेस्ट पॉइंट का नाम है बेटा मरियाना ट्रेंच, मरियाना ट्रेंच याद रखिएगा, मरियाना गर्त या फिर मरियाना ट्रेंच, याद रहेगा सभी को, याद रहेगा या नहीं बताइए मुझे, याद रखिए बेटा मरियाना ट्रेंच या फिर मरियाना गर्त। बुकर पुरस्कार जीतने वाले बताइए बेटा, बुकर पुरस्कार जीतने वाले भारतीय मूल के पहले व्यक्ति कौन थे? Who was the first person to Indian origin win the Booker Prize? Booker, Booker पुरस्कार जीते हैं। बुकर पुरस्कार क्यों दिया जाता है? साहित्य लेखन में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले को दिया जाता है, ठीक है। तो कौन है? वी एस नायपाल है, रवीश कुमार है, अरविंद केजरीवाल है या फिर मोहम्मद इकबाल है, कौन है बताइए मुझे, किसे दिया जाता है बेटा बुकर पुरस्कार? किसे दिया जाता है या किसे दिया गया था? कौन भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति कौन थे? कौन थे बेटा? Option A V S Naipaul, ठीक है।
अब मुझे बताना है, मतलब आप सभी मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि इनको 1971 में मिला था, ठीक है, 1971 में मिला था या हाँ ठीक है 1971 में मिला था, कौन से बुक के लिए मिला था, कौन सी बुक उन्होंने लिखी थी बताइए, the great state या फिर जो भी है बुक का नाम आप सभी को बताना है, ठीक है, कि कि जो वी एस नायपाल थे उन्हें जो बुकर पुरस्कार किस बुक लेखन के लिए मिला था, कौन से बुक जो साहित्य उन्होंने लिखा था उसके लिए मिला था। आप सभी को ऑप्शन में आंसर देना है, कमेंट बॉक्स में सभी के आंसर मुझे मिलना चाहिए। 1971 में इन्हें बुकर पुरस्कार दिया गया था, उनकी कौन सी रचना के लिए, कौन से साहित्य लेखन के लिए उन्हें बुकर पुरस्कार मिला है, ठीक है। अगर महिला पूछा जाए कि बुकर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला, तो क्या बोलना है आपको, उसका भी ना, उनका भी नाम आप सभी को बताना है, ठीक है। कहां लिखना है, कमेंट बॉक्स में, मैं नहीं बताऊंगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति तो भी ये तो आंसर हो गया बी एस नायपाल, लेकिन उनकी रचना बताना है आपको कमेंट बॉक्स में। साथ में बुकर पुरस्कार क्या है, साहित्य लेखन में अच्छा काम करने वाले को दिया जाता है, ठीक है। तो अब पहली महिला जिन्होंने बुकर पुरस्कार जीता उनका भी, भारतीय महिला, उनका भी नाम लिखना है। बताइए, कारगिल युद्ध के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? Who was the prime minister of India at the time of the Kargil war? Manmohan Singh, Morarji Desai, Atal Bihari Vajpayee या फिर लाल बहादुर शास्त्री। बताइए कि जब कारगिल का युद्ध हुआ, कारगिल का युद्ध कब हुआ? उन्नीस सौ निन्यानवे, nineteen ninety nine, nineteen ninety nine में हुआ बेटा। तो 1999 में भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? कौन थे बेटा? भारत के प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी। कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी। देखिएगा, आपने शेरशाह मूवी देखी होगी ना, शेरशाह मूवी, वहां देखिएगा, वहां आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। वहां मूवी तो ऐसे आपने देखी होगी। तो उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? प्रधानमंत्री कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी। आपको साथ में बताना है कि जब कारगिल का वार हुआ उस समय रक्षा मंत्री कौन थे? आपके लिए कमेंट बॉक्स में आंसर देना, कमेंट बॉक्स में बताइए मुझे कि रक्षा मंत्री कौन थे। देखिए हमने बेटा 43 क्वेश्चन कर लिए इतने जल्दी। देखिए सब कुछ समझ आ रहा होगा आपको, नहीं आ रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखिए आप। इतने सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है और अच्छे क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है, और उससे रिलेटेड जितने फैक्ट हैं और साथ में बेटा उससे आसपास ऑप्शन से जुड़े हुए कॉन्सेप्ट भी मैं आपको समझाते चल रहा हूं। लेकिन क्वेश्चन आ जाए, इधर उधर हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, हम तो सब जानते हैं ना, सब कुछ हमको पता है बेटा, कोई भी गलती नहीं करनी हमको, कोई भी गलती नहीं करनी है। बताइए कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? बताइए, suicidal bag of, suicidal bag of cell, कोशिका के आत्महत्या की थैली। अब मैंने बताया कोशिका का ऊर्जा गृह या पावर हाउस किसे कहा जाता है? Power house of cell, mitochondria, ठीक है। क्यों कहा जाता है बता चुका हूं ना आपको मैं। ऑक्सीकरण से जितनी ऊर्जा प्राप्त होती है वो कहां माइटोकॉन्ड्रिया में स्टोर होती है, एटीपी के रूप में जो ऊर्जा संचित होती है। अब बात हुआ सुसाइडल सेल या आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है बेटा? ये तो कट गया ना ऑप्शन, केंद्रक भी नहीं बेटा। केंद्रक के लिए एक चीज याद रखिए, किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने ना।
रॉबर्ट ब्राउन, रॉबर्ट ब्राउन का नाम याद रखिए, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट भी नहीं बेटा, बच गया लाइसोसोम, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। लाइसोसोम को कोशिका की आत्महत्या की थैली क्यों कहा जाता है बेटा? ये क्या थैली के समान संरचना, ठीक है, यहाँ पे थैली लिखा हुआ समझिए, ये थैली नुमा संरचना होती है, ठीक है। जब भी कोशिका की जो फंक्शनल ठीक से नहीं काम करता या जो ठीक से काम नहीं कर पाता, तो क्या होता है, वो जो लाइसोसोम बेटा वो क्या अपने आप को फोड़ लेती है, ठीक है, फोड़ लेती है। अब उसमें एंजाइम होते हैं, जो एंजाइम होते हैं बहुत ज्यादा विघटनकारी होते हैं, ठीक है। वो क्या करते हैं, अपने ही जो कोशिका होती है ना उसी को पचा लेते हैं, अपनी ही कोशिका को खा के पचा लेते हैं, ठीक है। तो कोशिका नष्ट हो, इसीलिए उसे आत्महत्या की थैली कहा जाता है। कुल मिला के बात हो रही बेटा एंजाइम, जो इसके अंदर जो थैली के अंदर एंजाइम होते हैं जो बहुत ही विनाशक होते हैं, विघटनकारी होते हैं, वो अपनी कोशिका को पचा लेते हैं बेटा, तो कोशिका नष्ट हो जाती है, इसलिए आत्महत्या की थैली किसे, लाइसोसोम को कहा जाता है, याद रखिएगा। अब एंजाइम क्या होते हैं बेटा, रासायनिक क्रिया को उत्प्रेरित करने वाले, हाँ प्रोटीन को हम क्या बोलते हैं, एंजाइम, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, मैं बता चुका हूं मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, बड़ी हड्डी, सब कुछ बता चुका हूं ना आपको, कोई दिक्कत नहीं ना, कोई दिक्कत नहीं। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी बेटा कान में, क्या नाम है, स्टेप्स या स्टेपीज, ठीक है। रिवर तो हो ही नहीं सकता। फीमर सबसे बड़ी हड्डी पूछा जाए, सबसे बड़ी हड्डी जो जांघ में उपस्थित होती है, ठीक है, उसे कहते हैं फीमर कहते हैं। रूबलिन भी नहीं बेटा। और अगर सबसे छोटी पूछा जाए तो आंसर तो ऑप्शन ए होगा ना, स्टेपीज, कान की हड्डी सबसे छोटी हड्डी, ठीक है। कान में टोटल तीन हड्डियां होती है, मैं बता चुका हूं आपको। तो सबसे छोटी हड्डी बेटा क्या है मानव शरीर की, क्या है, स्टेपीज या फिर स्टेप्स, कान में जो पाई जाती है। कंप्यूटर एक टीबी का मतलब होता है, बताइए कंप्यूटर में एक टीबी का मतलब बेटा बताइए। कंप्यू, कंप्यूटर स्टोरेज में जो होता है ना, मोबाइल में भी आपने देखा होगा कि एक जीबी, एक जीबी डेटा, मतलब अपने घर में बोलते हैं ना एक जीबी डेटा एड ऑन कर दीजिए, आज मेरा नेट खत्म हो गया, एक, एक जीबी, एक टीबी, एक एमबी, अब मतलब मेरे बहुत तेजी से नेट और कितना स्पीड है नेट का, दो एमबी पर सेकंड, ऐसा बोलते हैं ना कि पाँच एमबी पर सेकंड स्पीड है, बहुत तेज डाउनलोड हो रहा है, तो स्टोरेज के है ना बेटा, ठीक है, तो स्पीड है। तो बताइए मुझे कि एक टीबी कितना होता है बेटा, एक टीबी कितना होता है, पहले मैं समझाता हूं। एक बाइट, एक बाइट बराबर बेटा आठ बीट्स, ठीक है, याद रहेगा सभी को, याद रहेगा या नहीं मुझे बताइए, ठीक है। अब एक केबी, एक केबी मतलब किलो बाइट इक्वल टू होता है बेटा एक हजार चौबीस, एक हजार चौबीस बाइट, ठीक है। अब एक एमबी मतलब मेगा बाइट बराबर होता है बेटा एक हजार चौबीस केबी, ठीक है, मतलब किलो बाइट। एक बाइट जो मैं बात हो रहा हूं अभी बाइट की बात कर रहा हूं, ठीक है, और एक बाइट में आठ बीट होते हैं, लेकिन अभी मैं जो केबी लिख रहा हूं वो क्या है बेटा, बी में, मतलब बड़ा बी जो है बाइट है, छोटा बी बेटा बीट्स है, ठीक है, यहां बाइट है पूरा, ठीक है, याद रखिएगा। अब मैं बात करूं एक जीबी बेटा, एक जीबी गीगाबाइट में होते हैं एक हजार चौबीस एमबी, ठीक है, एक हजार चौबीस एमबी। और एक टीबी बेटा, एक टीबी पूछा गया, एक टीबी में होते हैं एक हजार चौबीस क्या जीबी। तो एक टीबी का मतलब क्या है बेटा? एक हजार चौबीस जीबी, याद रहेगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए याद रखिएगा सभी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध का फटना कौन सा परिवर्तन है, कौन सा चेंज है बताइए बेटा। दूध का फटना बेटा बताया था मैंने आपको, रासायनिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन, फिजिकल चेंज, केमिकल चेंज। कि फिजिकल चेंज में क्या होता है, रंग रूप में बस परिवर्तन होता है, और जो केमिकल चेंज चेंजेस आते हैं उसमें क्या होता है बेटा, उसके केमिकल कंपोजिशन में चेंजेस आ जाते हैं, नया पदार्थ बनता है। अगर भौतिक परिवर्तन में नया पदार्थ बन रहा है तो उसको पुराने अवस्था में लाया जा सकता है। जैसे पानी से हमने बर्फ बनाया, ठीक है, बर्फ से फिर पानी बना दिया, फिर उसको गर्म कर भाप बनाया, फिर भाप से फिर पानी बनाया जा सकता है। मतलब इधर उधर पलट सक रहे हैं ना, इधर से जो पहले हुआ उसको चेंज किया, फिर उसको वापस ठंडा किया, गर्म किया तो वापस आ गया। जैसे आपको मैं बताऊं, आपने जैसे अभी विलेय का उदाहरण लिया था मैंने, हाँ, जैसे नमक पानी या शक्कर का पानी हमने घोल दिया, अब उनको हमको वापस शक्कर प्राप्त करनी, प्राप्त कर सकते हैं ना, भाप बना के उड़ा दीजिए ना पानी को, तो नीचे शक्कर बच जाएगी या नमक बच जाएगा। तो ये क्या भौतिक परिवर्तन जिसको वापस चेंज करके प्राप्त किया जा सकता है, और इसके केमिकल कंपोजिशन में चेंज हो जाता है, ठीक है। दूध का जैसे लोहे पर जंग लग गई तो क्या है, लोहा आयरन है, आयरन नमी के उपस्थिति में ऑक्साइड बना दिया तो आयरन ऑक्साइड, अब उसको आयरन में वापस परिवर्तित नहीं किया जा सकता, ठीक है। अब दूध का फटना बेटा, दूध का फटना, दूध का फटने के बाद दही बन गया, उसको वापस दूध बना सकते हैं क्या? नहीं, तो उसके केमिकल कंपोजिशन में चेंज आ गया। दूध का फटना बेटा क्या है? Option C chemical changes, option C याद रखेंगे, याद रखिएगा, ऑप्शन सी। वर्तमान के बताइए रक्षा मंत्री कौन है भारत के? भारत के वर्तमान रक्षा मंत्री कौन है बताइए, कौन है वार्ड? अच्छा ये तो पिछला लिख गया ना, रक्षा मंत्री बेटा, रक्षा मंत्री कौन है बताइए? Defence minister of India, defence minister of India कौन है अभी प्रेजेंट में? डिफेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया कौन है? रक्षा मंत्री कौन है? क्या राजनाथ सिंह है, अमित शाह है, निर्मला सीतारमन है या फिर शशि थरूर है? कौन है? कौन बताएगा आंसर? वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री डिफेंस मिनिस्टर कौन है बताइए? ऑप्शन ए ना बेटा, option A, option A Rajnath Singh है। अगर पूछा जाए गृह मंत्री, होम, ठीक है, तो क्या है बेटा, क्या है? अमित शाह। वित्त मंत्री क्या है? ऑप्शन बी ना, कौन है अभी हमारे गृह मंत्री? अमित शाह, निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर, याद रहेगा सभी को, रखेंगे ना याद? हाँ ठीक है, ऑप्शन ए। अब मुझे बताइए किस इमारत को सफेद संगमरमर मुगल वास्तुकला के रूप में जाना जाता है? Which building is known as the बेटा white marble Mughal architecture. White marble, सफेद संगमरमर सुना है ना हमने, और मुगल वास्तुकला सिंपल सा है, ताजमहल बेटा, ताजमहल। ताजमहल आपने देखा ना कहाँ है? आगरा में स्थित है। निर्माण किसने कराया था? शाहजहां ने करवाया था, ठीक है, शाहजहां ने कराया था। बगल में ताजमहल के बगल में कौन सी नदी है? कौन सी नदी है? यमुना नदी, ठीक है, याद है ना, बताया था ना मैंने, कौन से नदी के किनारे स्थित है ताजमहल? यमुना नदी। तो ऑप्शन हो गया बेटा ताजमहल। किसने बनवाया था? शाहजहां, याद रखिए ना, शाहजहां ने बनवाया था। तो आप सभी को बेटा अच्छे से पढ़ाई करनी है, ठीक है।
जितने क्वेश्चन है सभी समझ आ गए होंगे, जितने भी मैंने आंसर्स मांगे आपसे सभी लगभग मिल गए। तो पिछला आपने क्या ऑप्शन ए पे टिक कर लिया ना, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए, सभी के आंसर एक से लेके पचास तक लगातार आपको आंसर देते जाना है। देखिए इतना मजा आएगा पढ़ने में, आपको बहुत ही मजा आने वाला है बेटा। अच्छे से पढ़िए, अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, बहुत मजा आएगा। इतने मैंने अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं मैं। दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है बताइए? What mirror you use for shaving, आपको यह भी बता चुका हूं मैं। दाढ़ी बनाने के लिए, दाढ़ी बनाने के लिए क्या बेटा, क्यों जब सेविंग करते हैं तो कट कट मत जाए, इसलिए क्या होता है हमारा चेहरा बड़ा दिखा चाहते हैं ना हम, जो प्रतिबिंब है बड़ा बने, ठीक है। तो किसके लिए यूज करेंगे बेटा? अवतल दर्पण। अवतल क्या है? अवतल, अवतल दर्पण का। उत्तल में क्या होता है बेटा, जैसे कि हम गाड़ी से पीछे देखने, पीछे के लोगों को देखने के पीछे गाड़ियां आ रही हैं, यानी पीछे क्या है देखने के लिए हम यूज करते हैं। गाड़ी मोड़ रहे हैं तो पीछे से कोई गाड़ी थोड़ी आ रही, कोई ट्रक थोड़ी आई, कोई कार थोड़ी आई, उसके लिए क्या है, तो क्या करता है जो उत्तल दर्पण वो क्षेत्र को बेटा, विस्तारित क्षेत्र को कम कर देता है, मतलब क्षेत्र बढ़ा देता है, मतलब छोटी सी जगह में बड़े से क्षेत्र को कवर कर लेता है कि उसमें हम देख सकते हैं कि अगल बगल जो पूरे रोड में पीछे तक कुछ डिस्टेंस तक कितनी गाड़ियां आ रही हैं, ठीक है। क्षेत्र को जो उतनी जगह में बड़े क्षेत्र के विस्तार को बढ़ा देता है। छोटी सी देखिए, छोटा सा जो आईना लगा होता है, दर्पण लगा होता है, उसमें से पीछे के पूरे क्षेत्र को आप देख सकते हैं। अवतल दर्पण का उपयोग कब किया जाता है बेटा? दाढ़ी बनाने, जब अपना प्रतिबिंब आपको बड़ा देखना हो तो ऑप्शन ए, ठीक है। और अपना नॉर्मल चेहरा देखना है, नॉर्मल जो घर में ही होता है समतल दर्पण, ठीक है। हाँ, जो आप अगर दुकान बोले जाए, जो दाढ़ी बनाने के लिए जो दुकान होती है, आप जब जाते हैं ना सैलून जाते हैं, वहां भी बेटा अवतल दर्पण लगा होता है, देखिएगा आपका चेहरा बड़ा दिखता है वहां ना। तो अच्छे से मेहनत कीजिए, पचास क्वेश्चन हो गए। हमारा लक्ष्य आपको पता है कि हंड्रेड अपॉन हंड्रेड है, हंड्रेड अपॉन हंड्रेड है ना बेटा हमारा लक्ष्य। तो अच्छे से हमको पढ़ना है। पच्चीस क्वेश्चन आपके आते हैं तो पच्चीस के पच्चीस पूरे सही हो, जनरल साइंस जीके दोनों मिला के आते हैं ना आपके, साइंस से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ठीक है, डिफेंस वगैरह सबसे रिलेटेड जीके वीके सभी कुछ क्वेश्चन आपको समझा दिए जाएंगे आपको। और आपके लिए मैं वीडियोस लेकर आऊंगा, लगातार आपकी क्लासेस हो रही हैं। बिल्कुल बेटा अच्छे से पढ़ना है आप सभी को, एकदम हिम्मत नहीं हारनी है, हिम्मत नहीं हारनी, कोशिश करते रहिए। लास्ट समय में क्या होता है बेटा कि आठ जनवरी को आपका एग्जाम है, तो आप अभी सोच रहे होंगे ज्यादा समय नहीं रह गया, तो आपको मैंने बताया ना, आप सभी के लिए खुशखबरी है ना, मॉक टेस्ट आ चुका है बेटा, पढ़ लिए, जितना थ्योरी पढ़ना था, जितना याद करना था मैं सब कुछ पढ़ लिया। अब समय टेस्ट लगाइए ना बेटा, टेस्ट लगाइए, क्योंकि अब आप देने जाएंगे आठ, अब एक अभी तक आपने एक भी टेस्ट नहीं दिया, मान लीजिए डायरेक्ट टेस्ट देंगे, उससे अच्छा पहले आप दस मॉक टेस्ट लगा के जाइए, आपको नए नए क्वेश्चन के पता चलेंगे, उसमें आंसर भी मिलेगी, आपकी रैंकिंग भी पता चलेगी ना कितने आपने तैयारी की, कितने पानी में आपको पता चलेगा ना कितनी तैयारी की आपने, ईमानदारी से कितनी तैयारी की, कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन आने चाहिए और अच्छे सॉल्व कीजिए। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो वहां एक्सप्लेन किया गया है बेटा, अच्छे से मेहनत कीजिए, बहुत ही अच्छे से। हम आपके साथ जुड़े हुए हैं लगातार, एग्जाम है बेटा, आपको अच्छे से परफॉर्म करते जाना है।
बेटा मंजिल देखिए, अपने सपने, आपके सपने, अपने क्या है, आपके सपने इतने बड़े बड़े, आपने सही बताया था, कोई आईएएस ऑफिसर बनना चाहता है, कोई एयरफोर्स में जाना चाहता है, ठीक है, और कोई शिक्षक बनना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है। तो बेटा अच्छे से बेटा मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है बेटा। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। इसलिए अपना हौसला बनाए रखिए, बहुत ही अच्छे से पढ़ाई कीजिए। मिलते हैं बेटा किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, बहुत ही अच्छा वीडियो लेकर आऊंगा मैं आप सभी के लिए, और अच्छे से तैयारी करनी। इस वीडियो को सभी को पूरे देखना, और मैंने बार बार आपको बताया कि कमेंट बॉक्स में सभी को आंसर देने हैं बेटा, सभी को, ठीक है। मिलते हैं बेटा नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.